हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ बहुत ही चटपटी और बहुत ही आसान तरीके से बन जाने वाली पत्ता गोभी और मटर की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इस आसान सी सब्ज़ी को बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम पत्ता गोभी लेंगे। तो यहाँ पर एक पत्ता गोभी हमने ली है, जिसको हमने अच्छे से धुलकर बारीक काट लिया है और साथ में लिया है एक कप मटर। फ्रेश मटर है, सर्दियों का सीज़न है और मटर बहुत सस्ती मार्केट में आ रही है, तो आप एक बार इस सब्ज़ी को बनाइएगा ज़रूर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच हम तेल लेंगे। तो यहाँ पर सब्ज़ी हम सरसों के तेल में बना रहे हैं। आप किसी भी तेल में सब्ज़ी बना सकते हैं, पर सरसों के तेल में सब्ज़ी का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। जब तेल बढ़िया गर्म हो जाएगा तब इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और थोड़ी सी इसमें हींग भी डाल देते हैं। कुछ सेकंड के लिए जीरे को हम भून लेते हैं। तो जीरा अच्छे से भुन गया है। अब यहाँ पर मीडियम साइज़ का हमने प्याज लिया है, जिसको हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो प्याज को भी हल्का गुलाबी कलर आने तक हम भूनेंगे। तो प्याज हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो चुका है। तो अब इसमें एक चम्मच हम अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। प्याज के साथ ये भी अच्छे से भुन जाएगा, तो इसको भी प्याज के साथ ही अच्छे से भून लेते हैं। तो ये देखिए प्याज का कलर हल्का गुलाबी हो चुका है। तो अब इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, इसको भी हम भून लेते हैं। और अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। टमाटर को हमने बारीक काट लिया है, तो टमाटर को भी डाल देते हैं और इनको भी प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। टमाटर हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए तो इसके लिए हम इसमें यहाँ पर नमक डाल देते हैं। तो एक छोटी चम्मच यहाँ पर हमने नमक डाल दिया है। नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट भी हो जाएगा और भुन भी जाएगा। तो नमक को टमाटर में अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए इसे हम ढक देते हैं। तो दो मिनट हो गए। तो ये देखिए टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और ये भुन भी गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीखा कम खाते हो तो मिर्च कम कर दीजिएगा। कलर के लिए चौथाई चम्मच हमने हल्दी डाली है और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे सब्जी में कलर बहुत अच्छा आएगा। और एक पैकेट इसमें मैगी मसाले का डाल देंगे, इससे सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी बनेगी। तो गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनट के लिए हम भून लेंगे। तो ये देखिए कितने बढ़िया मसालों में कलर आ गया है और बहुत अच्छे से ये मसाले हमारे भुन गए हैं। अब इसमें हम फ्रेश मटर डाल देंगे और मटर को भी मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और अब इसे हम ढककर दो से तीन मिनट तक पकाएँगे, जिससे जो मसालों में जितना भी फ्लेवर होगा सब मटर में आ जाएगा। तो चलिए इसे हम ढक देते हैं। तो तकरीबन तीन मिनट के लिए इसे हमने ढककर पका लिया है। तो मटर भी हल्की सी हमारी सॉफ्ट हो गई है और मसाले भी बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब इसमें हम पत्ता गोभी डाल देंगे, जो कि हमने पहले से ही काट रखी थी, और अच्छे से इसे मसालों में मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। तो ये देखिए, बहुत अच्छे से पत्ता गोभी को हमने मसालों में मिक्स कर लिया है और जैसे जैसे इसे हम भूनते जा रहे हैं, पत्ता गोभी काफ़ी कम होती चली जा रही है। तो तकरीबन दो मिनट के लिए आप इसे इसी तरह से मसालों में चलाते हुए ज़रूर भूनिएगा। जितने अच्छे से आप पत्ता गोभी भूनेंगे, आपकी सब्ज़ी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसे भूनते समय गैस की फ्लेम आप लो से मीडियम ही रखिएगा। तो ये देखिए, अच्छे से सब्ज़ी को हमने भून लिया है और अब इसमें नमक डाल देते हैं। तो टमाटर को भूनते समय भी हमने नमक डाला था, तो यहाँ पर हमने आधी छोटी चम्मच नमक डाला है। नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा और नमक को भी सब्जी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब इसे ढककर पाँच से छः मिनट तक हम पकने देंगे, या तब तक आप पका लीजिए जब तक कि मटर और पत्ता गोभी सॉफ्ट ना हो जाए। तो तकरीबन तीन मिनट हो गए हैं, एक बार इसे अच्छे से चला देते हैं, क्योंकि इस सब्ज़ी में हमने पानी नहीं डाला है, इसलिए आप थोड़ी थोड़ी देर में इस सब्ज़ी को चलाते रहिएगा, जिससे सब्ज़ी लगे नहीं और अच्छे से भुन भी जाए। तो दोबारा से इसे हमने ढक दिया है और दो मिनट बाद इसे हम फिर से चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है और मटर भी सॉफ्ट हो गई है। तो चलिए हम एक बार देख लेते हैं। तो ये देखिए, मटर बहुत अच्छे से गल चुकी है। तो ये सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब आधी चम्मच इसमें गरम मसाला डालेंगे और साथ में ही कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। तो ये हमारी पत्ता गोभी और मटर की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। तो चलिए इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। तो इस सब्ज़ी को आप बच्चों के लंच बॉक्स में, हस्बैंड के टिफ़िन में या फिर ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी बना सकते हैं। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो ये देखिए, देखने में ही ये सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है, खाने में तो ये उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको हमारी विंटर स्पेशल patta gobhi matar ki sabji, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.